So welcome to Shukla study point, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। madhyakalin itihas बीए तृतीय वर्ष यानी बीए पार्ट थ्री या ba 3rd year बोलते हैं जिसको, तो उसी के दो पेपर ऑलरेडी madhyakalin itihas के मैंने दे दिए हैं, यानी कि पेपर वन जिसका नाम है भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, यानी अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी वहाँ से लेकर के उन्नीस सौ सैंतालीस तक, जब तक देश आज़ाद नहीं हो जाता है तब तक का model paper यानी महासंग्राम वीडियो उसकी हो चुकी है, ठीक है, इंडियन नेशनल मूवमेंट की। और जो दूसरे पेपर का आपके नाम है वो नाम है यूरोप का इतिहास उन्नीस सौ उन्नीस से लेकर के उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी तक के इतिहास के बारे में, जिसमें आपको पढ़ना है यूरोप के इतिहास के बारे में, जो यूरोपीय कंट्रीज़ हैं वहाँ में उस समय जो इतिहास घटित हुए उस स्थिति में या उस परिवेश में या उस वातावरण में जो इतिहास की घटनाएं हुई हैं उसको आपको पढ़ना पड़ता है। उन्नीस सौ उन्नीस से उन्नीस सौ पैंतालीस के बीच की घटनाएं यूरोप की, ठीक है, पेपर टू में। और आज का जो वीडियो होगा ये पेपर तीन से संबंधित है, जिसके अंतर्गत हम लोग चर्चा करेंगे हिस्ट्री ऑफ इंडियन कल्चर के बारे में, अर्थात भारतीय संस्कृति के इतिहास के बारे में जानने का प्रयास करेंगे, विस्तार से हम चर्चा करेंगे, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण इसमें सब्जेक्टिव टाइप के प्रश्न होंगे और उनके उत्तर भी आपको स्क्रीन पर दिखेंगे। आप आसानी से इन प्रश्नों को अपने दिमाग में बैठा पाएंगे, आपको दिखेगा भी, यानी विजिबिलिटी एंड एक प्रकार से लिसनिंग दोनों आपको यहीं पर आप एक ही वीडियो के माध्यम से मिलेगी। आप वीडियो को भी देख करके एंजॉय कर पाएंगे और सुन करके भी आवाज़ से भी अपने दिमाग में उसको, उस बात को रिकॉल कर पाएंगे, कंठस्थ कर पाएंगे। तो आइए हम आगे बढ़ते हैं और भी चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं कि आखिरकार कैसे कैसे प्रश्न आपकी परीक्षा में आने वाले हैं। देखिए, पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, सभी लोग देखने का प्रयास करेंगे। इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपकी परीक्षा के दृष्टि से। चलिए समझने का प्रयास करते हैं कौन ये प्रश्न आपका किस तरीके से है और इसका उत्तर आपको कैसे लिखना है। यहाँ पर उत्तर आपको लिखा हुआ दिखाई पड़ रहा होगा। तो देखिए, प्रश्न आपका पहला है कि सिंधु घाटी सभ्यता का जो पतन हुआ उसका पतन का क्या कारण रहा या कौन-कौन से कारण रहे जिसके कारण से सिंधु घाटी सभ्यता का पतन हो गया। क्योंकि जब हम बात करते हैं अपने कल्चर की, अपने संस्कृति की, तो सिंधु घाटी सभ्यता को अगर हम नकार देंगे तो निश्चित तौर पर आप मानिए कि लगभग आधा संस्कृति आपकी उसी में ख़त्म हो गई। मतलब बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखती है खास करके इंडियन हिस्ट्री में, या मैं बोलूँ पूरे संसार के हिस्ट्री से अगर सिंधु घाटी सभ्यता को निकाल दिया जाए तो इतिहास एक प्रकार से उतना ज़्यादा इफेक्टिव नहीं रह पाएगा जितना रहता है जब सिंधु घाटी सभ्यता को हम पढ़ते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में आप देखिएगा कितना एक प्रकार से डेवलप था उस समय का, एक प्रकार से जो नगर, मैं नगर विन्यास की बात करूं या सामाजिकता की बात करूं, धार्मिकता की बात की जाए, या फिर आप देखते हैं इंजीनियरिंग मामले में भी वो आगे था। आप देखते हैं रोड वगैरह समकोण पर काटते थे, नालियाँ ढकी हुई होती थी, अन्नागार की व्यवस्था थी, स्नानागार की व्यवस्था थी, ठीक है। तो ये तमाम प्रकार की चीज़ें कि भाई सुरक्षित रखा जाए चीज़ों को, तो इस प्रकार की चीज़ें हुआ करती थी। तो सिंधु घाटी सभ्यता आखिरकार इसके बारे में क्यों इसका पतन हो गया, इसके बारे में समझने का प्रयास करेंगे। वैसे इस सभ्यता के अवशेषों को खोद निकालने में डॉक्टर राखाल दास बनर्जी का नाम आप लोगों ने सुना होगा। वो और राय बहादुर श्री दयाराम साहनी, इन दोनों को एक प्रकार से इसका श्रेय जाता है। और सिंधु से कुछ बौद्ध अवशेषों की खुदाई के दौरान डॉक्टर बनर्जी को चित्रलिपि में कुछ मोहरों पर उत्कीर्ण लेख भी मिले हैं, जिनके कारण से हड़प्पा और मोहनजोदाड़ो के बहुत बड़े पैमाने पर खुदाई की गई और जिसके फलस्वरूप क्या हुआ, सिंधु घाटी की सभ्यता का ज्ञान हमको मिला और हम आज उसको पढ़ रहे हैं और पढ़ा रहे हैं। सिंधु के लरकाना जिले में मोहनजोदाड़ो नामक एक स्थान है, वहीं पर एक ऊंचे टीले के नीचे खुदाई से इस सभ्यता का एक प्रकार से तमाम सारा अवशेष मिला और वहीं से उसकी और खुदाई हुई और फिर इस बात मतलब इस पर शोध हुआ तो बहुत ज़्यादा एक प्रकार से विस्तृत ये क्षेत्र रहा सिंधु घाटी सभ्यता का। तो इसका पतन क्यों हो गया, इसका कारण आपसे एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आने वाला, तो इसको समझ लेंगे। तो पहला कारण ये रहा होगा कि सिंधु घाटी की भयंकर बाढ़ के कारण से यह सभ्यता क्या हो गई, एक प्रकार से जलमग्न हो गई या जल में एक प्रकार से क्या हो गई, जल में डूब गई। ठीक है, इस प्रकार से आप बोल सकते हैं। क्या हो गया भाई, यानी कि जल प्लावित हो गई। ठीक है, जल प्लावित ये लिखा हुआ है होगी तथा उसके अवशेषों पर बालू तथा मिट्टी की तहें जम गई होंगी जो आज हमको खुदाई करने पर प्राप्त होती हैं। तो ये ये कारण रहा होगा। आपने मूवी देखी होगी मोहनजोदारो, मोहनजोदारो मूवी ऋतिक रोशन की है, बड़ी अच्छी किरदार एक प्रकार से उसमें उन्होंने निभाया है और एक्टिंग भी बड़ी धाकड़ लगी मुझे उसमें उनकी। तो उस मूवी को अगर आप देखेंगे तो उसमें यही सिंधु घाटी सभ्यता से ही रिलेटेड बातें हैं। मोहनजोदाड़ो के बारे में वहाँ पर आप देखते हैं एक छोटा सा नगर होता है, एक बड़ा नगर होता है, तो उसकी मोहरें अलग होती हैं। ठीक है, जो जिसके पास मोहर होती वही उस बड़े घराने में जा पाता है, शहरों में व्यापार करने के लिए बाध्य हो पाता है। तो कहीं ना कहीं पे आप वहाँ पर ये देखेंगे कि भाई जब सिंधु घाटी सभ्यता की पतन की बात आती है तो उस मूवी में दिखाएगा कि बाढ़ आई, वो बाढ़ बांध बनाया गया था, उस नदी पर पानी रोका गया था और उसी वही जो है एक प्रकार से नदी का जो बांध था वो टूटा और उसी के कारण से सारा पूरा क्या हो गया, जलमग्न हो गई थी पूरी सभ्यता। ठीक है, तो एक ये कारण रहा होगा। तो एक कारण क्या हुआ कि भाई नदी जो सिंधु नदी है उसकी एक प्रकार से बाढ़ हुई, भयंकर बाढ़ आया, उसके कारण से पूरी की पूरी सभ्यता क्या हो गई, जलमग्न हो गई, जल प्लावित हो गई, जल में बह गई। जल प्लावित मतलब होता है जल में बह जाना। ठीक है, तो और उसके अवशेषों पर बालू और मिट्टी के जो तहे हैं वो जम जाती, चूँकि नदियाँ अपने साथ बहुत सारे अवशेषों को बहा करके लाती हैं, मलबे को बहा करके लाती हैं। उन्हीं मलबों के नीचे जो एक सभ्यता थी सिंधु घाटी सभ्यता, वो दब सी गई। ठीक है, और यही कारण है कि आखिरकार सिंधु सभ्यता का पतन हो गया। दूसरा कारण ये हो सकता है कि आर्यों तथा सिंधुवासियों के बीच में भीषण युद्ध हुआ होगा। चूँकि आर्य संस्कृति भी उसी समय की है, तो आर्य और सिंधुवासी जो रहे होंगे उनके बीच में कुछ लोग कहते हैं कि भाई उनके बीच में क्या हुआ है, भीषण युद्ध हुआ, बहुत ज़्यादा तगड़ा युद्ध हुआ है जिसमें सिंधुवासियों की पराजय हुई और इस सभ्यता का विनाश हो गया। ऐसा कुछ लोगों का मानना, कुछ इतिहासकार इस पर मोहर लगाते हैं।
लेकिन काफ़ी हद तक इस, इस मामले में कोई विधिवत जानकारी अभी तक नहीं प्राप्त हुई कि किस प्रकार से पतन हुआ। लेकिन ये कारण हम लोग लिखते हैं और पढ़ते पढ़ाते हैं, तो वही हम भी आपको बता रहे हैं। तो इस प्रकार से सभ्यता का नाश हुआ होगा। या तीसरा कारण ये हो सकता है कि सिंधु प्रदेश में होने वाले जलवायु परिवर्तन के कारण से इस सभ्यता का क्या हो गया होगा, विनाश हो गया होगा। आपको पता होगा जब भी जलवायु परिवर्तन होता है तो किसी भी सभ्यता की मैं बात करूं, सृष्टि का पतन और एक प्रकार से सृजन होता रहता है। आपको पता होगा सृजन करता विष्णु भगवान है और उसको बिना विनष्ट करता कौन है, शंकर भगवान है। तो कहीं ना कहीं पे ये जो सृष्टि का नियम है ये चलता रहता है और उसी सृष्टि के नियम के दौरान जलवायु परिवर्तन या अन्य प्रकार की घटनाओं के माध्यम से क्या होता है कि पृथ्वी जलमग्न होती है। तो हो सकता है इस प्रकार का कोई जलवायु परिवर्तन हुआ हो और सिंधु प्रदेश उसमें डूब गया हो, ठीक है, इस सभ्यता का विनाश हो गया हो। तो सिंधु घाटी सभ्यता के पतन के ये कारण आप लिख सकते हैं बड़े आसानी से। आगे समझते हैं अगला प्रश्न। एक बार जितने भी लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं फटाफट से वीडियो को लाइक और शेयर बस कर दीजिएगा ताकि आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलता रहे और आप आसानी से इसी प्रकार से वीडियो देख करके अपनी परीक्षा में अच्छे अंक प्राप्त करते रहे। चले अगला प्रश्न आपका है, सिंधु सभ्यता में मातृदेवी की पूजा पर प्रकाश डालिए। प्रश्न आपका बड़ा अच्छा है कि सिंधु सभ्यता में जो मातृदेवी थी उनकी पूजा किस प्रकार से लोग किया करते थे और मातृदेवी की क्या भूमिका थी, इसको समझेंगे। तो मातृदेवी की पूजा खास करके मातृदेवी की पूजा मोहनजोदड़ो, चन्हुदड़ो तथा हड़प्पा की खुदाई में प्राप्त मोहरों, ताम्रपत्रों तथा प्रतिमाओं के आधार पर यह सिद्ध होता है कि सिंधु निवासी मातृदेवी की उपासना करते थे। मातृदेवी की अनेक छोटी छोटी मूर्तियां प्राप्त हुई हैं जो माता अम्बा, काली या कराली की प्रतीक है। जैसा आजकल हम लोग माता अम्बा की मूर्ति वगैरह देखते हैं या काली माता की या कराली माता की, तो ठीक उसी प्रकार से मूर्तियां प्राप्त हैं और उन्हीं मूर्तियों की पूजा हुआ करती थी, उन्हीं को मातृदेवी के रूप में देखा जाता था सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों के द्वारा। ठीक है, तो सिंधु घाटी सभ्यता में मातृदेवी की पूजा इस प्रकार से हुआ करती थी। अगला प्रश्न आप देखेंगे, तीसरा नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न है, सिंधु सभ्यता की मूर्ति कला को स्पष्ट कीजिए। तो मूर्तिकला की विशिष्टता का ज्ञान कराने वाली पाषाण, ताम्र, मृण्मयी तथा मिट्टी की असंख्य मूर्तियां प्राप्त हुई हैं। सिंधु सभ्यता के अंतर्गत मूर्तिकला की चार शैलियां प्रचलित थीं। पहली शैली थी धातुओं को गर्म करके सांचों में ढाल कर मतलब ढाल दिया जाता था, यानी कि धातु जो होते थे उनको गर्म करके उसको एकदम से पिघला करके फिर उसको एक सांचा होता था उसी सांचे में डाल देते थे, तो उसी सांचे के आकार का वो एक प्रकार से मूर्तियाँ बन जाया करती थी। दूसरा, ठप्पा लगा करके मूर्तियाँ बनाई जाती थी, जैसे कि कोई धातु है उस पर एक मोहर टाइप का होता था, उस पर ठप्पा लगा देते तो वो ऐसे बन जाती थी। तीसरा होता था मिट्टी की मूर्तियों को आग में तपा करके उसको पका करके बढ़िया से कुम्हार बनाते हैं, ठीक उसी प्रकार से बनाई जाती थी।
और कुछ मूर्तियाँ छेनी के द्वारा, जैसे छीनी हथौड़ी होती है तो छीनी को उस पर पत्थर पर मार मार करके वैसे उसी पत्थर में क्या कर दिया जाता था, पत्थरों को एक प्रकार से तक्षण करके, तक्षण मतलब उसको छीन छीन करके काट काट करके मूर्ति का रूप धारण बना, मतलब मूर्ति का रूप बना देता था पत्थरों में। तो मोहनजोदड़ो से प्राप्त कांस्य की नर्तकी, खड़िया मिट्टी की ध्यानमग्न योगी की मूर्ति तथा पत्थर की बनी सिरविहीन मूर्ति सैंधव मूर्ति कला के सुंदर उदाहरण है। आप बीएचयू में भारत कला भवन है तो वहाँ पर आप जाएंगे तो बहुत सारी मूर्तियाँ इस प्रकार से आपको दिखेंगी। तो मैं तो गया हूँ वहाँ पर, बीएचयू में पढ़ता भी हूँ, तो वहीं पर आप कभी जाएंगे, टाइम मिलेगा तो आप जाइएगा तो देखिएगा वहाँ पर रखी हुई है मूर्तियाँ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, चौथा नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया है, सिंधु सभ्यता की चित्रकला की व्याख्या कीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो खुदाई में मिली विभिन्न मुद्राओं, वस्तु, कलाकृतियों, मूर्तियों तथा बर्तनों इत्यादि पर बने चित्रों से हमें सिंधु सभ्यता की चित्रकला की उत्कृष्टता का ज्ञान होता है। और इस काल में ज्यामितीय अंकन और दृश्यात्मक अंकन दोनों प्रकार की चित्रकारी का प्रचलन था। यानी एक प्रकार से ज्यामितीय अंकन मतलब एक प्रकार से जैसे कि त्रिभुजाकार हो या चतुर्भुजाकार हो, वर्गाकार हो, इस प्रकार की मूर्तियाँ होती थी। मतलब ज्यामितीय अंकन भी मिलता है और दृश्यात्मक अंकन भी मिलता था कि देखने में अच्छी भी लगे। तो इस प्रकार से सिंधु घाटी सभ्यता की चित्रकला बड़ी फेमस थी। अगला क्वेश्चन आपका आ चुका है, पांचवा नंबर प्रश्न देखेंगे, सिंधु सभ्यता और वैदिक सभ्यता में मौलिक अंतर क्या है बताएं। तो हड़प्पा के निवासी जो थे मूर्ति पूजा में विश्वास करते थे और उन्होंने मूर्तियों की प्रतिष्ठा भी की थी, परंतु वैदिक सभ्यता के लोग मूर्ति पूजक नहीं थे और इन लोगों ने हड़प्पा निवासियों की भांति देवता में मानवीय गुणों का आरोपण किया है और उनकी मूर्तियों के अवशेष नहीं मिलते हैं। यानी कि वैदिक सभ्यता के लोग मूर्ति पूजा नहीं करते थे, ऐसा अवशेष नहीं प्राप्त होता इतिहासकारों को, जबकि हड़प्पा सभ्यता के लोग मूर्ति पूजक थे और मूर्तियों में प्राण प्रतिष्ठा भी किया करते थे। प्राण प्रतिष्ठा मूर्ति में जब हो जाती तो उसमें एक प्रकार से माना जाता है हिंदू धर्म ग्रंथों के अनुसार कि उसमें जीव मतलब कि उसमें भगवान आते हैं और एक प्रकार से प्राण प्रतिष्ठा के बाद आपको क्या करना पड़ता है, वहाँ पर हमेशा पूजा पाठ करना पड़ता है उस मंदिर में जहाँ पर प्राण प्रतिष्ठा होती है, ठीक है। तो ऐसा रहा सिंधु घाटी सभ्यता में और वैदिक सभ्यता में ऐसी व्यवस्था नहीं थी। तो ये अंतर आप लिख सकते हैं, ये मौलिक अंतर है। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, छठा नंबर प्रश्न, उलेमा। उलेमा की बात की जाए तो उलेमा के बारे में क्या लिख सकते हैं आप? सल्तनत काल में मुस्लिम समाज में उलेमाओं में विद्वान, धर्मज्ञ, सैयद, पीर आदि आते थे और उनका इस्लाम के साथ अटूट संबंध था और इनकी नियुक्ति न्याय और धर्म के प्रमुख पदों पर होती थी उलेमाओं की, और इन्हें दास्तारबंद भी कहा जाता था उलेमा को। और इनका प्रमुख कर्तव्य जनता को नेक राह पर चलना माना जाता, मतलब कि चलाना माना जाता था कि जनता को ये सही दिशा दिखाएंगे जो उलेमा लोग हुआ करते थे। तो ये चीज़ें थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं और भी चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं। अगला प्रश्न आपका है, सिंधु घाटी सभ्यता के विषय में आप क्या जानते हैं? तो सिंधु घाटी सभ्यता जो है वो विश्व की सर्वाधिक प्राचीन सभ्यताओं में से एक है। सिंधु नदी की घाटी में खुदाई से प्राप्त अवशेषों के आधार पर अगर देखें तो यह विदित होता है, या मतलब कि विदित माने पता चलता है, यह पता चलता है कि आज से लगभग हजारों वर्ष पहले हमारे देश में एक ऐसी ही सभ्यता विकसित हो चुकी थी जिसके मात्र एक प्रकार से जिसके मात्र के प्रति दया का व्यवहार करना, इसके अलावा और भी चीज़ों को थोड़ा सा जानने का प्रयास करें, थोड़ा सा कलर मैं चेंज करूँ ताकि आपको विधिवत तरीके से सारी चीज़ समझ में आ सके। तो मातृ के प्रति दया का भाव व्यवहार करना ऐसा माना जाता था। इसके अलावा सत्य मतलब सत्य यानी जैन धर्म के अनुसार सत्य को ए, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, सातवें के बाद में आपका आठवां आना चाहिए और ये आपका बाईस नंबर क्वेश्चन आ चुका है, तो इसको थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा हमको। आठवें क्वेश्चन की ओर मैं बढ़ता हूँ। आठवां प्रश्न कहाँ गया आपका भाई? तो सिंधु घाटी सभ्यता की अगर बात की तो सिंधु घाटी सभ्यता के विषय में आप क्या जानते हैं, इस प्रश्न का उत्तर यहाँ तक हो चुका था। तो यानी कि आप देखते हैं कि सिंधु घाटी की सभ्यता विश्व की सर्वाधिक प्राचीन सभ्यताओं में से एक है और सिंधु घाटी की सभ्यता सिंधु नदी की घाटी में जब खुदाई हुई थी तो उससे प्राप्त अवशेषों के आधार पर हमको यह ज्ञान होता है कि आज से लगभग हजारों वर्ष पहले हमारे देश में एक ऐसी सभ्यता विकसित हो चुकी थी जिसके सामने मेसोपोटामिया, मिस्र, यूनान, रोम इनकी सभ्यताएं नगण्य थी या फीकी पड़ती थी। ठीक है, अगला क्वेश्चन आप देखेंगे आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता की खोज सर्वप्रथम किसने की थी, बताएं किसने और कब की थी? तो सिंधु घाटी की सभ्यता की खोज सर्वप्रथम जो घोषणा हुई थी 1924 ईस्वी में सर जॉन मार्शल ने करी थी, ये बात ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न आप देखिएगा, नौ नंबर प्रश्न आपका है, सिंधु सभ्यता के दो प्रमुख स्थलों के नाम बताइए। तो सिंधु घाटी सभ्यता के दो प्रमुख स्थल हैं, पहला है मोहनजोदाड़ो, पाकिस्तान सिंध प्रांत में लरकाना जनपद में अब इस समय वर्तमान में स्थित है। दूसरा था हड़प्पा, पाकिस्तान मांटगोमरी जनपद में ये स्थित है। ठीक है, तो ये दो स्थल हैं सिंधु घाटी सभ्यता के। अगला प्रश्न आप देखिएगा, मोहनजोदाड़ो पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। तो यह स्थान जो मोहनजोदाड़ो स्थान है यह वर्तमान में पाकिस्तान के लरकाना जिले के कराची से लगभग 500 किलोमीटर उत्तर दिशा की ओर स्थित है। मोहनजोदाड़ो का शब्द मतलब शाब्दिक अर्थ होता है मृतकों का टीला या मुर्दों का टीला। और पुरातत्व विभाग के अध्यक्ष सर जॉन मार्शल थे उस समय और उनकी अध्यक्षता में राखलदास बनर्जी ने 1922 ईस्वी में इस स्थान पर खुदाई करवाई, जिससे इस नगर की सात सतहें जो हैं वो पता चली और इससे यह अनुमान लगाया गया कि यह नगर जो है सात बार उजड़ा रहा होगा और सात बार पुनः बसाया गया होगा, ऐसा पता चलता है मोहनजोदड़ो के बारे में।
नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखते हैं, ग्यारहवां नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया है कि हड़प्पा के विषय में आप क्या जानते हैं। तो हड़प्पा के विषय की अगर बात की जाए तो हड़प्पा जो है यह एक स्थान जो है मांटगोमरी जिला पड़ता है, वर्तमान में पाकिस्तान में पड़ता है, लाहौर और मुल्तान के बीच में तो ये हड़प्पा स्थित है। और इसकी खुदाई 1921 ईस्वी में दयाराम साहनी और माधव स्वरूप चतुर्वेदी मतलब माधव स्वरूप वत्स ने करी थी। और इस स्थान से सिंधु सभ्यता से संबंधित नरकबंध और प्रस्तर मूर्तियाँ और प्रसाधन मंजूसा, कब्रिस्तान, ये सब आदि प्राप्त हुए हैं। हड़प्पा के विषय में ये सब जानकारी मतलब देते हैं। ये क्या है भाई, ये सब आपके क्या बोलते हैं इसको, इसको बोलते हैं पुरातात्विक अवशेष हैं, जिनके माध्यम से एक स्रोत है, पुरातात्विक स्रोत है जिसके माध्यम से हमको हड़प्पा के विषय में जानकारी मिलती है। अगला प्रश्न है, बारहवां नंबर प्रश्न है, आश्रम का अर्थ स्पष्ट करें। तो आश्रम का शाब्दिक अर्थ होता है विश्राम स्थल या पड़ाव, ठीक है। और हिंदुओं के अनुसार जीवन का अंतिम लक्ष्य मोक्ष की प्राप्ति होता है और उस लक्ष्य की ओर लंबी यात्रा में आश्रम जो है पड़ाव के समान होते हैं। चार आश्रम होते हैं पूरे के पूरे जीवन काल में, और चारों आश्रमों के माध्यम से जो व्यक्ति अपने किरदार को सही तरीके से निभाता है वो मोक्ष की प्राप्ति उसको हो जाती है, अर्थात जीवन के बंधन से मुक्त हो जाना, आवागमन के बंधन से मुक्त हो जाना, ठीक है, उसको लक्ष्य मतलब मोक्ष बोला गया है। और वही मनुष्य का लक्ष्य है। मनुष्य पैदा होता है, पैदा होने से लेकर के 25 साल तक ब्रह्मचर्य आश्रम में रहता है, उसके बाद में फिर दूसरा पड़ाव उसका शुरू होता है, वह पड़ाव है गृहस्थ आश्रम का। गृहस्थ आश्रम का पच्चीस पचास वर्षों तक वो गृहस्थ जीवन में व्यतीत करता है, 25 से 50 तक। उसके बाद में फिर 50 के बाद में वह संन्यास मतलब कि एक सॉरी वानप्रस्थ यानी कि वन जंगल की ओर प्रस्थान कर देता है और अपने अनुभवों को, अपने ज्ञान को बांटता हुआ आगे बढ़ता है। जो ब्रह्मचर्य में उसने ज्ञान प्राप्त किया, जो उसने खास करके गृहस्थ जीवन में अनुभव प्राप्त किया जीवन जीने का, उन सभी को लोगों को बताते हुए आगे बढ़ता है और जंगल की ओर प्रस्थान करता है। वानप्रस्थ आश्रम 25 से लेकर के 75 वर्ष तक, सॉरी पचास वर्ष से लेकर के 75 वर्ष तक, और 75 के बाद में बाकी आपका संन्यास 100 वर्ष तक जो है संन्यास आश्रम चलता है। तो इस प्रकार से ये आश्रम व्यवस्था है हिंदू धर्म ग्रंथों के अनुसार। महाभारत के शांति पर्व में वेदव्यास ने आश्रम व्यवस्था को चार डंडों वाली एक सीढ़ी बताया है, जो ब्रह्म की ओर ले जाने वाली एक प्रकार से सीढ़ी। जिस प्रकार से पृथ्वी पर रहने वाला व्यक्ति अपने छत पर यानी कि छत पर चढ़ता है तो उसके लिए सीढ़ी का प्रयोग करता है, सीढ़ी में डंडे लगे होते हैं, तो उसी डंडे की भांति होता है एक एक आश्रम जो कि उस छत तक आपको पहुंचाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तेरहवां नंबर प्रश्न है, सिंधु सभ्यता में नगर नियोजन को स्पष्ट कीजिए। तो मोहनजोदाड़ो और हड़प्पा आदि नगरों के अवशेषों के आधार पर हम यह कह सकते हैं कि सभ्यता के निर्माता नगर और भवन निर्माण कला में बहुत कुशल थे। उनको बहुत ज़्यादा भवन निर्माण की कला आती थी, नगर बनाने में वो माहिर थे। सैंधव सभ्यता के नगर एक सुनिश्चित योजना के अनुसार बसाए गए थे। नगर में बहुत सी छोटी बड़ी सड़कें बनी हुई थीं जो एक दूसरे को किस पर समकोण पर काटती थीं, ऐसे एक सीधी रोड फिर इधर सीधी रोड, और इसी किनारे किनारे नाली, और इसके सामने आप देखते हैं ये एक प्रकार से घर बने हुए थे, इधर भी घर, इधर भी घर, इधर भी घर, इस प्रकार से बसाव था।
चौदह नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, वैदिक काल में धार्मिक स्थिति को स्पष्ट कीजिए। तो उत्तर वैदिक काल में आर्यों की धार्मिक विचारधारा में व्यापक परिवर्तन हो गए थे और ऋग वैदिक काल में धर्म अत्यंत सरल था, किंतु उत्तर वैदिक काल में धर्म के क्षेत्र में अनेक जटिलताएं और आडंबर धीरे धीरे आने लगे और बीच में फिर आडंबर थोड़ा सा और बढ़े, फिर धीरे धीरे घटे और आज आप देख ही रहे होंगे किस प्रकार से बहुत सारे जो सुधार हुए, कार्यक्रम हुए। आप देखते हैं अठारह सौ मतलब कि उन्नीसवीं शताब्दी, अठारहवीं शताब्दी में बहुत सारे सुधार आंदोलन भी चलाए गए धर्म को लेकर के, तो ये सब हुआ। आगे बढ़ते हैं, पंद्रहवां प्रश्न आप देखते हैं, वैदिक कालीन समिति और सभा की व्याख्या कीजिए। तो समिति जो वैदिक काल में हुआ करती थी, राजा को परामर्श देने वाली और राजा के निर्वाचन में भाग लेने वाली एक संस्था समिति होती थी। जनता जो होती, जनता द्वारा निर्वाचित यह समिति अनेक कार्यों के लिए जनता के प्रति उत्तरदायी हुआ करती थी और यह समिति राजा पर नियंत्रण रखती थी कि राजा कोई गलत काम अगर करता है तो यह समिति क्या करती थी, राजा पर अंकुश लगाती थी, राजा पर लगाम लगाती थी, राजा को कंट्रोल करती थी। ठीक है, इसके अलावा बात की जाए अगर सभा की, तो सभा जो थी समिति के अतिरिक्त एक अन्य संस्था मानी जाती थी सभा। यह राजा को क्या करती थी, परामर्श देते हुए राजा की निरंकुशता पर भी नियंत्रण रखती थी कि राजा निरंकुश ना हो जाए, तो समिति और संस्था इस प्रकार से कार्य किया करती थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और भी चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं। अच्छा, ये संस्था और समिति वैदिक कालीन ही है। ठीक है, अगला प्रश्न आप देखते हैं, सोलहवां नंबर प्रश्न, ब्रह्मचर्य आश्रम पर प्रकाश डालिए। तो यह आश्रम जो है 25 वर्ष की आयु तक चलता रहता है, मतलब जब से आप विद्या आरंभ होता है इसी में ही विद्या अध्ययन व्यक्ति करता है। इसमें विद्यार्थी गुरु के आश्रम में रह करके विद्या अध्ययन करता है और वह पूर्ण रूप से ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करते हुए समाज के भौतिक वातावरण से मुक्त रहता है, भिक्षा मांग करके खाता पीता है और इस प्रकार से बच्चा गुरुकुल में ही पढ़ता रहता है। तो वो 25 वर्ष तक एक प्रकार से पढ़ने की आयु है ब्रह्मचर्य आश्रम का पालन करते हुए। ये होता है ब्रह्मचर्य आश्रम। ठीक है, इसके बाद में आता है आपका गृहस्थ आश्रम। और गृहस्थ आश्रम के विषय में आपके अंतिम प्रश्न पूछ लिया गया। तो 25 वर्ष की आयु पूर्ण करने के उपरांत ब्रह्मचारी जो होता है वो गृहस्थ आश्रम में प्रवेश करता है, यानी वो शादी हो जाती है उसकी, और वह 25 वर्ष से लेकर के 30 वर्ष की आयु इसी आश्रम में व्यतीत करता है। मतलब यहाँ पर 25 से 50 कर लीजिएगा, 30 गलत लिख गया, 50 वर्ष तक आयु में इसी आश्रम में व्यतीत करता है। और इस आश्रम में व्यक्ति अपना विवाह करते हैं और दाम्पत्य जीवन व्यतीत करते हैं और अपने जीवन को मतलब अपने परिवार की सेवा करते हैं। ठीक है, ये होता है गृहस्थ आश्रम। इसके बाद में आता है आपका वानप्रस्थ आश्रम। अठारहवां प्रश्न भी आपका आ चुका है कि वानप्रस्थ आश्रम को स्पष्ट कीजिए। तो वानप्रस्थ आश्रम जो है ये आपका यहाँ पर 50 कर लीजिएगा, 50 वर्ष से लेकर के 75 वर्ष की आयु तक माना जाता है। 50 वर्ष की आयु पूर्ण कर लेने के मतलब पचास मतलब पचास वर्ष की आयु पूर्ण कर लेने के उपरांत स्त्री और पुरुष जो होते हैं अपने ज्येष्ठ पुत्र और परिवार का भार छोड़ करके तथा उसे अपना उत्तराधिकारी बना करके वन में चले जाते थे और वहाँ वे तप और त्याग करके अपना जीवन व्यतीत किया करते थे। और जो व्यक्ति एक प्रकार से कोई व्यक्ति हुआ करता था जो कि जिसको लगता था कि भाई हमारे जीवन में सुख नहीं आ रहा है, दुख आ रहा है या कई प्रकार की समस्याएं हुआ करती थी, वो लोग जाते थे और इन साधु महात्माओं से, इन लोगों से पूछा करते थे कि भाई ऐसी स्थिति में हमको क्या करना चाहिए। तो ये वानप्रस्थी का जीवन होता था, जंगल की ओर प्रस्थान करना।
इसके बाद में आता था आपका संन्यास आश्रम। संन्यास आश्रम की व्याख्या करें तो पचा पचहत्तर वर्ष की आयु पूर्ण कर लेने के बाद में व्यक्ति संन्यास आश्रम में प्रवेश करता था। पचहत्तर से सौ वर्ष की आयु तक संन्यास आश्रम की मानी जाती थी और इस आश्रम में जीवन साथी का भी त्याग कर दिया जाता था। इस प्रकार वह परिवार मतलब कि परिव्राजक यानी संन्यासी बन जाता था। संन्यासी के लिए ग्राम या नगर में रहना वर्जित था। वह वन और पर्वतों की कंदराओं में वैराग्ययुक्त और त्यागमय जीवन व्यतीत करता था। ये था आपका संन्यास आश्रम। इस प्रकार से हिंदू धर्म में चार आश्रम थे जो कि एक प्रकार से एक सीढ़ी का काम करते थे, मनुष्य को मोक्ष के रास्ते के रास्ते में एक सीढ़ी का काम करते थे, उसको पहुंचाने के लिए, मोक्ष की प्राप्ति करवाने के लिए। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न बीस नंबर प्रश्न है, वैदिक काल में स्त्रियों की स्थिति पर संक्षिप्त प्रकाश डालिए। तो समाज में स्त्रियों की दशा बहुत अच्छी थी। अधिकांश स्त्रियां विदुषी होती थी, मतलब जानकार होती थी, पढ़ी लिखी होती थी। ऋग्वेद में कुछ ऐसी विदुषी स्त्रियों का उल्लेख है जिन्होंने ऋग्वेद की ऋचाओं की रचना भी की थी। इसमें नाम आता है अपाला का, विश्वधारा का, घोषा, सिक्ता, लोपा, ये सब एक प्रकार मुद्रा, ये सब इसी युग की प्रसिद्ध विदुषी स्त्रियां थी। और उस समय पर्दा प्रथा भी नहीं थी, स्त्रियों को सम्मान की दृष्टि से देखा जाता था। वैदिक काल में उन्हें पिता की संपत्ति में भी उपयुक्त भाग मिलता था। केवल पुत्र को ही नहीं, पिता मतलब मतलब लड़की और लड़का दोनों को पिता की संपत्ति में एक प्रकार से मिलता था भाग। और इस प्रकार स्त्रियों का परिवार और समाज में उच्च स्थान भी था वैदिक काल में। बीच में आकर के थोड़ा सा स्त्रियों की स्थिति डगमगाई है, फिर स्त्रियों की स्थिति उच्च हुई है आकर के। इक्कीस नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, महावीर स्वामी के विषय में क्या जानते हैं आप बताइए। तो महावीर स्वामी को जैन धर्म के अनुयायियों के द्वारा चौबीसवां तीर्थंकर स्वीकार किया जाता है। जैन धर्म के कुल 24 तीर्थंकरों में ऋषभदेव सर्वप्रथम तीर्थंकर थे और महावीर स्वामी जो थे इनका वास्तविक नाम वर्धमान था और इनका जन्म पाँच सौ निन्यानवे ईसा पूर्व में उत्तरी भारत के वज्जी गणराज्य संघ वैशाली के निकट कुंड ग्राम में हुआ था। और इनकी माता का नाम त्रिशाला देवी और पिताजी का नाम इनके सिद्धार्थ था और उन्हीं के लड़के थे महावीर स्वामी जो कि जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर माने जाते हैं। बाईस नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, जैन धर्म के पांच महाव्रतों को स्पष्ट कीजिए, बढ़िया प्रश्न है। तो जैन धर्म के अनुसार मोक्ष प्राप्ति के लिए पांच अन्य नियमों का पालन करना भी आवश्यक है। ये नियम या महाव्रत इस प्रकार से हैं। पहला है अहिंसा, इसका अर्थ होता है जीव मात्र के प्रति दया का व्यवहार करना पहला। तो अहिंसा अगर आप करेंगे तो आपको मोक्ष की प्राप्ति होगी। जैन धर्म में पांच मार्ग बताएंगे अहिंसा के, जबकि हिंदू धर्म में ब्रह्मचर्य आश्रम का पालन करना मोक्ष का द्वार बताया गया है, ठीक है। जो है अच्छा ये जो है प्रकार से जो ये अहिंसा, सत्य, आस्तेय, अपरिग्रह, ब्रह्मचर्य बताया गया है, ये सब हिंदू धर्म यानी सनातन धर्म का ही एक प्रकार से पुनर् उत्थान है एक प्रकार से आकर के। जैन धर्म और बौद्ध धर्म में जो भी बातें आपको दिखाई पड़ेंगी वो कहीं ना कहीं पे जो वैदिक ग्रंथ है या फिर जो एक प्रकार से स्मृतियाँ हैं उन्हीं सबसे आप देखते हैं तो कहीं ना कहीं पे, या जो पुराने ग्रंथ है प्राचीन ग्रंथ वेदों से ही लिए गए हैं कुछ चीज़ें, ठीक है।
तो अहिंसा पहली बात होती है। दूसरा क्या है? सत्य। जैन धर्म के अनुसार मनुष्य को सदैव सत्य बोलना चाहिए। सत्य बोलने के लिए मनुष्य को लोभ, मोह और माया चार इन सभी से और क्रोध से दूर रहना चाहिए, ये बात एक प्रकार से बताई गई। तीसरा जो है मोक्ष प्राप्ति का साधन वो है आस्तीय। आस्तीय का मतलब होता है चोरी ना करना, ठीक है। और चौथा जो होता है वो होता है अपरिग्रह। अपरिग्रह का अर्थ है सांसारिक वस्तुओं का संग्रह करने के मोह को त्यागना, ठीक है, या त्याग देना। और ब्रह्मचर्य, अगला जो होता है ब्रह्मचर्य। ब्रह्मचर्य का मतलब होता है इंद्रियों को बस में करना, ठीक है। इंद्रियां कौन? पांच जो इंद्रियां हैं उन पांच इंद्रियों को अपने बस में करना और उसको करते हुए सदाचार पर आधारित जीवन व्यतीत करना। अगर कोई व्यक्ति इन पांचों चीज़ों को सही तरीके से मैनेज करता है तो उसको मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है जैन धर्म के अनुसार। और हिंदू धर्म में मैंने आपको बताया जो है आपका आश्रम व्यवस्था। तेईस नंबर प्रश्न आपका आ चुका है, जैन धर्म की प्रमुख शिक्षाओं पर प्रकाश डालिए। जैन धर्म के, अच्छा हिंदू धर्म में चार पुरुषार्थ भी, उनका भी पालन करना परम आवश्यक होता है। चार पुरुषार्थों में एक पुरुषार्थ मोक्ष भी है। धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, ये चार पुरुषार्थ हैं, ठीक है। प्रश्न क्या है, जैन धर्म की प्रमुख शिक्षाओं पर प्रकाश डालिए। तो जैन धर्म के सिद्धांत या शिक्षाएं इस प्रकार से हैं। पहली बात तो ईश्वर में अविश्वास, दूसरी बात वेदों में अविश्वास। ये सब जैन धर्म की प्रमुख शिक्षाएं, मतलब ये सब जैन धर्म खास करके सनातन धर्म के खिलाफ ही आया था। सनातन धर्म के विचारधाराओं का खंडन करने के लिए ही जाना जाता है बौद्ध धर्म और जैन धर्म। जो बुराइयां थी उसको एक प्रकार से मतलब इन लोगों का अलग ही ट्रैक था। तो ईश्वर में आप विश्वास रखते हैं जैन धर्म के लोग, वेदों में आप विश्वास रखते हैं, त्रिरत्नों के द्वारा मोक्ष की प्राप्ति मानते हैं। ये मोक्ष प्राप्ति की प्रथम सीढ़ी एक प्रकार से ये लोग एक प्रक-, मोक्ष प्राप्ति की प्रथम सीढ़ी मानते हैं, ठीक है। त्रिरत्नों को और कर्म की प्रधानता में विश्वास करते हैं। पुनर्जन्म का सिद्धांत भी इनके पास है। आत्मा की सत्ता में विश्वास करते हैं। अनेक मतलब अनेक आत्मवाद पर विश्वास है इनका। अनेक मतलब अनेकांतवाद और स्यादवाद पर भी विश्वास है इनका। तो जैन धर्म की प्रमुख शिक्षाएं इस प्रकार हैं जो कि आपके समक्ष हैं। अगला प्रश्न आप देखते हैं, गौतम बुद्ध कौन थे? तो गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में शाक गणराज की राजधानी कपिलवस्तु के पास एक लुम्बनी नाम का वन पड़ता है, उसी में एक प्रकार मतलब लुम्बनी नगर भी है, मतलब लुम्बनी स्थान भी है, तो वहाँ पर लुम्बनी वन भी पड़ता है। तो खास करके लुम्बनी नगर में इनका जन्म हुआ था और इनकी जन्मतिथि के विषय में विद्वानों में पर्याप्त मतभेद भी है। इनका बचपन का नाम सिद्धार्थ था और इनके पिता राजा शुद्धोधन थे तथा माता का नाम महामाया देवी था, ठीक है। अगला प्रश्न है, गौतम बुद्ध के चार आर्य सत्य क्या थे भाई? तो बुद्ध ने अपने अनु, जो अनुगामी थे उनके, यानी उनके विचारों पर चलने वाले, उनको चार आर्य सत्यों का उपदेश दिया था, जो कि इस प्रकार है। पहला था दुख, यानी संसार में सर्वत्र दुख है, ऐसा उन्होंने बताया। दूसरी बात उन्होंने क्या कही भाई?
दुख समुदाय यानी कि दुख का कारण भी होता है। तीसरा दुख निरोधी यानी दुख का निवारण भी होता है, और दुख निरोध मार्ग यानी उसके दुख को ख़त्म करने का एक मार्ग भी होता है, ऐसा उन्होंने बताया। ठीक है, तो एक प्रकार से ये चार आर सत्य थे गौतम बुद्ध के द्वारा बताए गए। अगला प्रश्न हम देखते हैं, बौद्ध धर्म के पतन के क्या कारण थे बताएं। तो बौद्ध धर्म के पतन के निम्न कारण थे। पहला कारण था सम्राटों का संरक्षण न मिलना, दूसरा कारण था बौद्ध भिक्षुओं का पतित जीवन, तीसरा था बौद्ध संघों में स्त्रियों का प्रवेश, चौथा था एक प्रकार से पतन का कारण कि बौद्ध धर्म का संप्रदायों में विभक्त हो जाना, बौद्ध धर्म भी आगे चल करके तमाम प्रकार के संप्रदायों में बट गया, इसके कारण से बौद्ध धर्म का पतन हो चला। और पांचवी बात है भाषा में परिवर्तन भी हो गया, इसके कारण से भी ये भी एक कारण रहा बौद्ध धर्म के पतन का। देववाद और मूर्ति पूजा का प्रारंभ भी बौद्ध धर्म के लोग मूर्ति पूजा का ही विरोध करके ही आगे बढ़े थे और बौद्ध धर्म का एक प्रकार से बोलबाला हो गया था ये लोग, लेकिन फिर से वही बुराइयां जो जिस बुराई को इन लोगों ने त्यागा था वही बुराई फिर इनके अंदर आ गई। और सातवीं बात है गृहस्थ धर्म की अवहेलना एक प्रकार से कर दी, और गृहस्थ धर्म की अवहेलना करने का परिणाम ये हुआ कि बौद्ध धर्म का पतन होता गया। और आठवीं बात है नास्तिकता। तो इन सभी कारण से क्या हुआ, बौद्ध धर्म का पतन हुआ और इस प्रकार से बौद्ध धर्म के पतन के सारे कारण आप देख सकते हैं। अगला प्रश्न आप देखते हैं, मौर्यकालीन कला को स्पष्ट कीजिए। तो मौर्य काल में हमें भारतीय कला के वास्तविक रूप के दर्शन होते हैं। मौर्य काल से पूर्व भारत की कला नहीं, मतलब कला नहीं के बराबर ही थी। मौर्य काल से भारतीय कला का वास्तविक आरंभ अगर माने तो हम मान सकते हैं, क्योंकि मौर्य काल में ही कला की एक प्रकार से झांकी जो है वास्तविक तरीके से हमारे समक्ष आती है। अगला प्रश्न हम देखते हैं, मथुरा कला के विषय में आप क्या जानते हैं? तो मथुरा कला की बात की जाए तो इस शैली की मूर्तियाँ जो बनाई गई हैं, मूर्तियाँ बनाने के लिए मूर्तिकारों ने लाल बलुए पत्थर का प्रयोग किया है, जो कि मथुरा के आसपास आगरा, फतेहपुर सीकरी, रूपवास इन सभी स्थानों में बड़ी संख्या में जो लाल कलर के बलुए पत्थर में मिल जाते हैं और इस पत्थर पर सफ़ेद चित्तियाँ व धब्बे होते थे और मथुरा कला इस प्रकार की चीज़ें थी। अगला प्रश्न आप देखते हैं उनतीस नंबर प्रश्न, गुप्तकालीन मूर्ति कला के विषय में आप क्या जानते हैं? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। तो इस काल की मूर्ति कला अपनी स्वाभाविकता, सजीवता और विविधता के लिए विख्यात है। गुप्त काल की मूर्ति कला में भद्रता, सुंदरता, शालीनता का सुंदर समन्वय मिलता है। ठीक है, उसमें भद्र चीज़ें भी आपको दिखाई गई हैं, सुंदरता भी दिखाई दिखेगी और शालीनता, इन तीनों का सुंदर समन्वय भी आपको दिखने को मिलेगा एक ही मूर्ति में। शिल्प शास्त्र और लोक परंपरा को आधार बना करके गुप्त युग में जो मूर्ति कला विकसित हुई वह विशुद्ध भारतीय आदर्शों तथा परंपराओं पर आधारित रही है। और गुप्त काल की बात की तो गुप्त काल को इतिहास का स्वर्ण काल भी कहा जाता है। और चूंकि इसलिए कहा जाता है चूंकि यहाँ पर हर एक कला, चाहे साहित्य की मैं बात करूँ, चाहे मूर्ति कला की, चाहे और भी कलाओं की, वास्तुकला की बात की जाए, हर कला में प्रवीणता दिखाई पड़ती है।
अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका आ चुका है, तीस नंबर प्रश्न देखेंगे, भक्ति आंदोलन के प्रमुख कारण बताएं। तो कुछ धर्मांध मुसलमान शासकों ने देश में अनेक मंदिरों का अस्तित्व समाप्त कर दिया था और मूर्तियों को तोड़ फोड़ डाला था। अतः हिंदू मतलब हिंदुओं ने ईश्वर उपासना का कोई और साधन ना दे करके भक्ति मार्ग को ही ग्रहण करना उचित समझा। तो भक्ति आंदोलन इस प्रकार से आगे बढ़ा। जब लगातार मुस्लिम आक्रांता हिंदुओं के मंदिरों को और उन सभी को मूर्तियों को तोड़ रहे थे, उसी समय एक प्रकार से क्या हुआ, भक्ति आंदोलन का उदय हुआ। इकतीस नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, भक्ति आंदोलन की प्रमुख विशेषताएं लिखिए। भक्ति आंदोलन की प्रमुख विशेषताएं निम्नलिखित थी। पहली विशेषता यह थी कि भक्ति आंदोलन के सभी प्रवर्तक समाज में व्याप्त निरर्थक आडंबरों के घोर विरोधी थे। दूसरी बात, भक्ति आंदोलन के संतों ने कर्म कांडों, देवी देवताओं की पूजा का खंडन भी किया था। तीसरी बात यह है कि भक्ति आंदोलन की विशेषता यह थी कि इन्होंने जाति प्रथा का भी घोर विरोध किया। चौथी बात थी कि इन्होंने समाज में ऊंच नीच और भेदभाव का प्रबल विरोध किया। तो इस प्रकार से भक्ति आंदोलन की ये विशेषता थी, इसी कारण से भक्ति आंदोलन आगे बढ़ा। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, बत्तीस नंबर प्रश्न आपका है कबीर। कबीर कौन थे भाई? तो कबीर का प्रारंभिक जीवन बड़ा ही रहस्यमय बीता है। कतिपय विद्वानों की अगर बात की जाए तो बहुत सारे विद्वानों का मत है कि कबीर बनारस के एक ब्राह्मणी विधवा के गर्भ से उत्पन्न हुए थे। उसने लोक लज्जा के भय से लहर तारा नामक एक तालाब था, उसी तालाब के निकट फेंक दिया था कबीर को, जहाँ से नीरू और नीमा नाम के दो जुलाहे दंपति ने क्या किया, पति पत्नी ने उन्हें उठा करके उनका पालन पोषण किया कबीर का। और उनकी जन्मतिथि के विषय में विद्वानों में भी एक प्रकार से मतभेद रहा है कबीर के संदर्भ में, परंतु इतना निश्चित किया जा सकता है कि उनका प्रादुर्भाव जो हुआ वो पंद्रहवीं शताब्दी के अंत में ही हुआ। कबीर पंथियों ने उनकी जन्मतिथि माघ की शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा को माना है, 1455 विक्रमी बताई है, और उनकी मृत्यु 1575 विक्रमी माना है। ठीक है, किसने? कबीरपंथी जो लोग हैं, कबर कबीरपंथ एक, एक प्रकार से मार्ग चलता है, कबीरपंथी लोग उसमें होते हैं। कबीर एक प्रकार से निरंकारवादी थे, मतलब कि निराकार ब्रह्म की उपासना करते थे और खास करके ज्ञान मार्गी शाखा के प्रबल कवि हिंदी साहित्य में। अगला प्रश्न हम देखते हैं, कबीर पहले एक समा संत हैं, समाज सुधारक हैं, उसके बाद में फिर एक कवि हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है, चिश्ती संप्रदाय पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। भारत में इस संप्रदाय के संस्थापक थे ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, और इन्हीं के एक प्रकार से इन्हीं के द्वारा चिश्ती संप्रदाय का एक प्रकार से मतलब उसको बढ़ावा मिला और आगे, आगे बढ़ी चिश्ती संप्रदाय। और इनके उपदेशों के मुख्य केंद्र अजमेर व दिल्ली में थे। ये जाति पाति, तो इनके उपदेशों के मुख्य केंद्र जो थे अजमेर और दिल्ली में थे। ये जाति पाति में विश्वास नहीं रखते थे चिश्ती संप्रदाय के लोग। इनके उपदेश व सिद्धांतों से प्रभावित होकर के अनेक हिंदू मुसलमान सम्राट इनके शिष्य भी बन गए थे ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के। आगे बढ़ते हुए भी चीज़ों को जानने का प्रयास। अगला प्रश्न आपका आ चुका है चौंतीस नंबर, निजामुद्दीन औलिया कौन थे? तो औलिया बाबा फरीद के प्रसिद्ध शिष्य थे और इनका जन्म हुआ था बारह सौ अड़तीस ईस्वी में बदायूं में। खास करके पाँच वर्ष की अवस्था में इनके पिताजी का निधन हो गया था। इनका पालन पोषण इनकी धार्मिक प्रवृत्ति रखने वाली माता थी, उन्होंने किया था। और 20 वर्ष की अवस्था में खास करके निजामुद्दीन औलिया ने अयोध्या जाकर के बाबा फरीद से दीक्षा ली। सन बारह सौ अट्ठावन ईस्वी में दिल्ली आ गए ये निजामुद्दीन औलिया और इनके व्यक्तित्व के कारण लगभग साठ वर्ष तक दिल्ली में सूफी मत का प्रभाव अस्थायी रहा। कुछ समय पश्चात इन्होंने शहर से दूर गियासपुर नामक स्थान पर रहना प्रारंभ कर दिया और यहाँ पर उनके शिष्य मौलाना जियाउद्दीन यानी इमाद उल मुल्क का वकील था। उन्होंने उसने क्या किया, इनके लिए एक खनका बनवा दिया था। तो एक प्रकार से ये निजामुद्दीन औलिया थे। अगला प्रश्न हम देखते हैं, पैंतीस नंबर प्रश्न आपके एग्जाम में बन सकता है, सूफीवाद के प्रमुख सिद्धांत बताइए। तो सूफियों के प्रमुख सिद्धांत निम्नवत हैं। पहला सिद्धांत है, सूफियों के अनुसार व्यक्ति को केवल एक ईश्वर में विश्वास रखना चाहिए। सूफी ईश्वर को सत्य, निर्गुण और निराकार मानते हैं और उनके अनुसार समस्त सृष्टि जो है उसकी रचना निराकार ईश्वर ने करी है। और तीसरी बात है कि सच्चा सूफी अपवित्रता को त्याग करके पवित्रता में विश्वास करता है, ऐसा मानते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से सूफी के बारे में कुछ चीज़ें हो गई, सूफीवाद के बारे में। ठीक है, सूफीवाद के प्रमुख सिद्धांत हैं। छत्तीस नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, प्रश्न है कि ब्रह्म समाज पर अपने विचार दीजिए। तो ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन राय ने करी थी। बीस अगस्त अठारह सौ अट्ठाईस में कलकत्ता यानी कोलकाता में स्थापना की थी इसकी। इसकी स्थापना के मूल में उपनिषदों का दर्शन निहित था। राजा राम मोहन राय की इच्छा थी कि भारत के निवासियों को देश में प्राच्य गौरव के साथ पुनः जोड़ा जाए, यानी प्राच्य गौरव मतलब प्राचीन जो पुराने हमारे गौरव की चीज़ें हैं उनसे जोड़ा जाए। ब्रह्म समाज का प्रधान कार्यालय कलकत्ता यानी कोलकाता में स्थित था। तो ये था ब्रह्म समाज के बारे में कुछ बातें। अगला प्रश्न आप देखिएगा, प्रार्थना समाज की स्थापना के विषय में आप क्या जानते हैं बताइए। ऐसे प्रश्न आपसे पूछ सकते हैं। चूंकि ये mahasangram revision class है इसीलिए मैं इसको तीव्र गति से बताने का प्रयास कर रहा हूँ ताकि आप कम समय में पूरे के पूरे सिलेबस के बारे में जान पाएँ। प्रश्न है प्रार्थना समाज की स्थापना के विषय में आप बताएं। तो अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में प्रार्थना समाज की स्थापना कहाँ पर हुई थी भैया? मुंबई में हुई थी। आत्माराम पांडुरंग, आर जी भंडारकर, नारायण चंद्र मतलब कि चंदावरकर, और इसके अलावा गोखले, तिलक, गणेश आ, आ, जो है आगारकर, इन सभी लोगों ने मिल करके ब्रह्म मतलब प्रार्थना समाज की स्थापना करी थी अठारह सौ सड़सठ में। और महादेव गोविंद रानाडे ने इसे अत्यधिक मतलब कि इसको नेतृत्व किया था और आध्यात्मिक नेतृत्व प्रदान करने का काम जो किया वो महादेव गोविंद रानाडे ने किया था। प्रार्थना समाज इस प्रकार से आगे बढ़ा था। अगला प्रश्न, प्रार्थना समाज के उद्देश्य क्या थे भाई, इसको बताएं। तो प्रार्थना समाज का मुख्य उद्देश्य ये था एकेश्वरवाद को प्रश्रय देना, धर्म को कुरीतियों और रूढ़ियों और पुरोहितों के आधिपत्य से मुक्त करवाना। इस संस्था ने समाज सुधार को भी अपना लक्ष्य बनाया था। तो इस प्रकार से ये लक्ष्य था प्रार्थना समाज बनाने का। ठीक है, जो रूढ़ियाँ थी, जो कुरीतियाँ थी, जो पुरोहितों का आधिपत्य हो चुका था धर्म पर, उसको खत्म करना था, एकेश्वर एकेश्वरवाद को बढ़ावा देना था। अगला प्रश्न है उनतालीस नंबर प्रश्न देखेंगे, प्रार्थना समाज के कार्यों पर प्रकाश डालिए। प्रार्थना समाज ने श्रमिकों के लिए रात्रि पाठशालाएं चलाई, दलित वर्ग के उद्धार के लिए इसने दलित वर्ग मिशन खोला और इसके अलावा पंढरपुर में एक अनाथालय और मतलब अनाथालय और एक शरणालय भी खोला था।
प्रार्थना समाज ने। विधवाश्रम भी खोले गए इसके मतलब प्रार्थना समाज के द्वारा। लड़कियों की शिक्षा के लिए महिला संघ की भी स्थापना की गई। प्रार्थना समाज ने समाज सुधार तक ही नहीं अपनी गतिविधियाँ सीमित रखी, बल्कि आप देखेंगे भारत की दरिद्रता जो मुख्यतः कृषि पर निर्भरता और ग्रामीण उद्योग धंधे के विनाश का परिणाम है, खास करके उस पर गंभीरता से विचार किया कि भारत दरिद्र क्यों है, मतलब भारत के लोग दरिद्रता के शिकार क्यों होते हैं, इस पर भी ध्यान दिया प्रार्थना समाज ने। यानी प्रार्थना समाज ने मुख्य रूप से हर एक क्षेत्र में काम करने का काम किया, जो कि एक अति सराहनीय काम था। अगला प्रश्न आप देखते हैं चालीस नंबर प्रश्न, राजा राम मोहन राय के विषय में आप क्या जानते हैं बताएं। तो राजा राम मोहन राय भारतीय पुनर्जागरण के जनक माने जाते हैं और इनका जन्म सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में बंगाल के सुप्रतिष्ठित ब्राह्मण परिवार में हुआ था। ये संस्कृति, अरबी, फारसी, उर्दू और अंग्रेजी इन सभी भाषाओं के ज्ञानी थे राजा राम मोहन राय और एक अच्छे समाज सुधारक हैं। अगला प्रश्न आप देखते हैं, रामकृष्ण मिशन की स्थापना कब और किसके द्वारा की गई थी? तो स्वामी विवेकानंद जी ने अपने गुरु जी की मृत्यु के बाद में, उनके गुरु जी का नाम था जो है रामकृष्ण परमहंस, तो उनकी मृत्यु के पश्चात एक मई अठारह सौ सत्तानबे ईस्वी को उनके नाम पर रामकृष्ण मिशन की स्थापना करी और इस मिशन की अनेक शाखाएं भारत और अमेरिका में स्थापित की गई थी उस समय। ठीक है, अगला प्रश्न आप देखते हैं बयालीस नंबर प्रश्न, रामकृष्ण मिशन के कार्यों का संक्षिप्त उल्लेख कीजिए। तो इस संस्था के कार्य निम्नलिखित थे रामकृष्ण मिशन के। पहला कार्य था कि इस संस्था का उद्देश्य धार्मिक और सामाजिक सुधार करना था। दूसरा उद्देश्य यह था कि समाज सेवा के कार्य करना इस संस्था का प्रधान कर्तव्य भी था। ठीक है, अगला प्रश्न आप देखिएगा, अलीगढ़ आंदोलन पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। अलीगढ़ आंदोलन मुस्लिम आंदोलनों में सर्वाधिक प्रभावशाली और प्रगतिशील विचारों पर आधारित एक आंदोलन था और इस आंदोलन का संचालन सर सैयद अहमद खां के द्वारा किया गया था। अलीगढ़ आंदोलन का एक प्रकार से नेतृत्व किसने किया था? सर सैयद अहमद खां ने किया था। अगला क्वेश्चन आपका आ चुका है, अलीगढ़ आंदोलन का प्रमुख उद्देश्य क्या था? तो अलीगढ़ आंदोलन का प्रधान उद्देश्य था मुस्लिम समाज में धार्मिक सरलता और शुद्धता उत्पन्न करना। सैयद अहमद खां धर्म सुधारक थे, समाज सुधारक दोनों ही थे और उन्होंने मुस्लिम समाज को अंग्रेजी सत्ता के साथ सहयोग करने की प्रेरणा दी और उन्हें समझाया कि ऐसा करने से मुसलमानों का उत्थान संभव हो सकेगा। यानी कि जो काम राजा राम मोहन राय वगैरह कर रहे थे हिंदुओं के लिए, वो काम कर रहे थे सर सैयद अहमद खां मुसलमानों के लिए। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, थियोसॉफिकल सोसाइटी के विषय में आप क्या जानते हैं? तो भारत में थियोसॉफिकल सोसाइटी की स्थापना अठारह सौ बयासी ईस्वी में मद्रास यानी चेन्नई के समीप अड्डियार नामक स्थान पर की गई थी और इसकी सभापति मतलब जो थी वो थी Shrimati Annie Besant. Theosophical society की स्थापना उन्होंने ही की थी। हिंदू धर्म के आदर्शों के अपार श्रद्धा एक प्रकार से थी इस थियोसॉफिकल सोसाइटी के द्वारा। एनी बेसेंट एक प्रकार से हिंदू धर्म में भी आस्था रखती थी।
अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, आर्य समाज के दो प्रमुख सिद्धांत बताएं। तो संपूर्ण सत्य विद्या, पहला सिद्धांत यह है आर्य समाज का कि संपूर्ण सत्य विद्या और उससे जाने मतलब गए सभी पदार्थों का मूल परमेश्वर में निहित होता है। दूसरी बात, अविद्या का नाश और विद्या का प्रसार करना चाहिए, ये दूसरा सिद्धांत है आर्य समाज का। तीसरा सिद्धांत है कि आर्यों को अपने समस्त कार्य सत्य और असत्य का ध्यान रखते हुए धर्म के अनुसार करना चाहिए कि क्या सत्य है क्या असत्य है, इन चीज़ों को ध्यान में रख करके अपना कार्य करना चाहिए। अगला क्वेश्चन है आपका सैंतालीस नंबर प्रश्न है, बहाबी आंदोलन की विशेषताएं लिखिए। तो भारत में बहाबी आंदोलन की निम्न विशेषताएं थी। पहला ये था कि इस्लाम धर्म की आरंभिक पवित्रता पर बल देना। दूसरी विशेषता ये थी बहाबी आंदोलन की कि भारतीय मुसलमानों को हिंदू प्रभाव से मुक्त कराना। तीसरी विशेषता थी आंदोलन को धार्मिक होने के साथ साथ क्रांतिकारी भी बनाया जाए। और चौथी विशेषता यह थी बहाबी आंदोलन की कि योद्धाओं की टोली का निर्माण किया जाए ताकि एक प्रकार से क्या हो सके, आ, जो है क्रांतिकारी आंदोलन को और बढ़ावा मिल सके। ठीक है, अगला क्वेश्चन आप देखेंगे अड़तालीस नंबर प्रश्न है, अहमदिया आंदोलन क्या है भाई? तो अहमदिया आंदोलन के जनक जो थे पंजाब के गुरदास जिले में कादियान के निवासी थे मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी, उन्होंने एक प्रकार से इसका नेतृत्व किया था। अठारह सौ उनतालीस से 1908 ईस्वी में एक प्रकार से इनका समय काल है मिर्जा गुलाम मोहम्मद कादियानी का, और उनमें धर्म सुधार का अपूर्व जोश था और उन्होंने अपने को ईश्वर का पैगंबर बताया। किसने? मिर्जा गुलाम मोहम्मद कादियानी ने कहा कि मैं ईश्वर का पैगंबर हूँ, ईश्वर का दूत हूँ। अपना प्रमुख उद्देश्य इस्लाम का पूर्णतः शुद्ध करना बताया कि भाई मेरा उद्देश्य ये है, मैं इसलिए आया हूँ पृथ्वी पर कि हमारा उद्देश्य है कि जो मुस्लिम धर्म की चीज़ें हैं उसको शुद्ध की जाए, जो गलत चीज़ें उसको सही किया जाए। अगला प्रश्न हम देखते हैं, मैकाले के भाषा संबंधी विचार स्पष्ट कीजिए। तो भारतीय भाषाओं के निरर्थक सिद्ध करने के पश्चात मैकाले ने अरबी, फारसी और संस्कृत की अपेक्षा अंग्रेजी को कहीं अधिक उच्च स्थान देते हुए लिखा कि एक अच्छे यूरोपीय पुस्तकालय की आलमारी का भारत भारत और सरा मतलब अरब में के संपूर्ण साहित्य से महत्व कम नहीं है। यानी अगर यूरोप की किसी एक लाइब्रेरी की किसी एक पुस्तक को उठा ली जाए और पूरे भारतीय जो है ज्ञान को एक बराबर रखा जाए तो यूरोप की पुस्तक का ज्ञान ज़्यादा ठहरेगा, ऐसा बताता था लॉर्ड मैकाले एक प्रकार से। अगर इस समय होता तो बता दिया जाता कि भाई कौन क्या है। और इस प्रकार अरबी और फारसी और संस्कृत के अध्ययन क्षेत्र से बाहर निकलकर मतलब निकालकर मैकाले ने अंग्रेजी को उनकी अपेक्षा अधिक समृद्ध बताया, मतलब सारी भाषाओं को इसने बेकार बता दिया, जबकि भाषा से मुख्या मधुरा दिव्या गीर्वाण भारती तस्या ही मधुरम काव्यम तस्मादपि सुभाषितम, संस्कृत भाषा की और सभी भाषाओं की अवहेलना करी इसने केवल अंग्रेजी को अच्छा बताया था। अगला प्रश्न है महालवाड़ी व्यवस्था। तो ब्रिटिश काल में पंजाब, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश आदि राज्यों में ग्रामों में भू राजस्व व्यवस्था की एक नई प्रणाली प्रारंभ की गई थी, जिसे महालवाड़ी प्रथा के नाम से जाना जाता था। और महालवाड़ी व्यवस्था की बात करें तो इस व्यवस्था के अंतर्गत जो सरकार थी, सरकार ने कुछ स्थानों पर तीस वर्षों, कुछ स्थानों पर बीस वर्षों के लिए राजस्व निर्धारित कर दिया था। इस प्रथा में राजस्व के निर्धारण का करार जो होता था, किसी एक जमींदार या जमींदारों के गुट में ना रह करके समस्त गांव से किया जाता था। मतलब कि अब कोई जमींदार कर नहीं वसूलेगा, समस्त गांव से कर वसूला जाएगा। पूरा गांव और गांव के प्रत्येक व्यक्ति का एक प्रकार से क्या होगा, अलग अलग समस्त गांव के लगान की मतलब अदायगी के हेतु उत्तरदायी था। मतलब ये नहीं कि भाई कि केवल किसी व्यक्ति से, पर्सनल व्यक्ति से किया जाए कोई चीज़, तो इसमें क्या था कि भाई सभी व्यक्ति से किया जाएगा। अगला क्वेश्चन आपका आ चुका है, फटाफट से एक बार वीडियो को लाइक और शेयर करें जितने भी लोग देख रहे हैं। प्रश्न अगला है आपका इक्यावन नंबर प्रश्न है, भारत में रेलवे व्यवस्था के बारे में बताएं। तो भारत में रेल यातायात के विचारों का प्रथम जन्मदाता जो थे वो सर रोलैंड मैकडोनाल्ड स्टीफेंस हैं। इन्होंने अठारह सौ इकतालीस ईस्वी में कलकत्ता से देश के मतलब कलकत्ता से देश की उत्तरी सीमा तक रेलवे लाइनें बिछाने का विचार रखा, जिसके लिए लंदन में ईस्ट इंडिया रेलवे कंपनी का गठन करवाया गया। और ऐसे ही बम्बई सरकार के चीफ इंजीनियर जॉर्ज क्लार्क ने अठारह सौ तिरालीस ईस्वी में बम्बई से थाना तक, थाना के स्थान है तो वहाँ तक रेलवे लाइन बिछाने का विचार रखा, जिसके लिए इंग्लैंड में great India peninsula railway company बनी और फिर भी रेल निर्माण का वास्तविक कार्य अठारह सौ उनचास ईस्वी में ही प्रारंभ हो सका। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, पुरानी गारंटी व्यवस्था। प्राचीन गारंटी व्यवस्था की बात की तो अठारह सौ उनचास से अठारह सौ उनहत्तर तक चली। अठारह सौ उनचास ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी ने इंग्लैंड की कंपनियों को भारत में रेलवे मतलब रेलों का निर्माण करने के लिए ठेका दिया। रेल बनाने वाली कंपनियों तथा ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच निम्नलिखित शर्तों पर समझौता हुआ था। पहला बात यह थी कि निन्यानवे वर्ष के लिए सरकार कंपनियों द्वारा लाई गई पूंजी पर पाँच परसेंट ब्याज देगी। कंपनियां जितना रुपया सरकारी कोष में जमा करेंगी उस पर उसी समय से ब्याज दिया जाएगा, लेकिन निन्यानवे वर्ष के बाद भूमि तथा रेलों की जो अन्य संपत्ति होगी सरकार की हो जाएगी तथा चल संपत्ति को उचित मूल्य देकर के सरकार खरीद लेगी, ऐसा बताया गया था। दूसरी शर्त यह थी कि उपयुक्त शर्त को पूरा करने के लिए सरकार को जो कुछ भी धनराशि व्यय करनी पड़ेगी उसे अगले पाँच वर्षों में पाँच परसेंट से अधिक लाभ होने पर अतिरिक्त लाभ के आधा भाग से चुकता किया जाएगा तथा शेष आधा भाग कंपनियों को मिलेगा। इस प्रकार से हस्ताक्षर हुआ था पुरानी गारंटी व्यवस्था में। तो इस प्रकार से आपने इन चीज़ों को समझा और भारतीय जो कल्चर है इससे ऐसे ही प्रश्न आपके बनते हैं और इसका model paper जल्द ही मैं दे दूंगा और mahasangram वीडियो आपका हो ही गया, ठीक है, जिसके अंतर्गत हमने लगभग और लगभग बावन प्रश्नों को समझा जो कि आपकी परीक्षा के लिए बहुत महत्वपूर्ण थे। revision class एक प्रकार से पूरे के पूरे सिलेबस के बारे में हमने चर्चा कर ली। चलिए फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे से जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार हमेशा बनाए रखिए। Good night, I love you, धन्यवाद।